हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। तो पिछले वीडियो में हम डिस्कशन कर चुके हैं एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन को। अगर आपको वीडियो देखना है तो ऊपर आई बटन पे लिंक है, वहां से जाकर के आप देख सकते हैं। आज के वीडियो के अंदर हम डिस्कशन करेंगे scattering of light, Tyndall effect भी जिसको कहा जाता है। स्काई का कलर ब्लू क्यों नजर आता है, सनसेट और सनराइज के टाइम पे जो सन का कलर है वो रेड क्यों हो जाता है, क्या रीजन है, ये सारी चीजें आज के वीडियो के अंदर हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो अब तक आपको ये पता है कि प्रिज्म से जब लाइट पास आउट होती है तो वो सेवन कलर्स के अंदर डिवाइड हो जाती है। और वो सेवन कलर्स कौन कौन से हैं आपके पास, मैं राइट डाउन कर देता हूं। विबग्योर, मैंने आपको फॉर्मूला बताया था विबग्योर, इस फॉर्मूले से आप इन कलर्स को यहाँ पे याद रख सकते हैं। तो यानी V violet, I indigo, B से ब्लू, जी से ग्रीन, वाई से येलो, ओ से ऑरेंज और आर से रेड। अब इनमें से मैंने वेवलेंथ भी आपको बताई थी कि कुछ कलर्स की वेवलेंथ है वो बहुत ज़्यादा होती है, जैसे कि रेड, ऑरेंज, येलो, ग्रीन, इन कलर्स की जो वेवलेंथ है वो बहुत ज़्यादा होती है। और सब में जो ज़्यादा होती है वो किसकी होती है, रेड की। सबसे कम जो वेवलेंथ होती है वो किसकी होती है, इस वॉयलेट कलर की। कहने का मतलब ये है, वेवलेंथ का मतलब क्या, जितनी लेंथ तक जो वेव ट्रेवल करती है वो उसकी वेवलेंथ हो जाती है। जितने कम लेंथ तक वो ट्रेवल करती है वेव तो वो आपकी उसकी आ, क्या हो जाती है, वेवलेंथ कम हो गई। ठीक वैसे ही जिसने जैसे कि सिग्नल्स वगैरह लगाए जाते हैं वो कैसे कलर के होते हैं, रेड कलर के होते हैं। ये सारी बातें मैं आपको क्यों बता रहा हूं दोबारा से, क्योंकि अब हमें इन सब की नीड होने वाली है। तो देखिए scattering of light क्या है, स्कैटरिंग का मतलब होता है फैलना, और लाइट कितने कलर से मिलके बनी है, सेवन कलर से मिलके बनी है। ऐसा हम मानते हैं कि सेवन कलर से मिलके बनी है, बाकी अदरवाइज बहुत सारे कलर से मिलकर के लाइट बनी हुई है। लेकिन प्रिज्म से हमको कैसे दिखाई देते हैं, सेवन कलर ही दिखाई देते हैं। रेनबो वगैरह आपने देखा होगा, ये सारी चीजें आपने देखी। तो यहाँ पे स्कैटरिंग का मतलब होता है फैलना, लाइट है वो फैल जाती है। कैसे फैलेगी, तो अगर यहाँ पे सिंपल वे में एक टॉर्च को मैं ऑन करूं तो वो लाइट की का जो पाथ है, वो जो पाथ है, वो जो रास्ता है उसका, उसके अंदर आपको क्या नजर आएगा। जब अगर आप बहुत ज़्यादा ब्राइट लाइट में हैं और आप एक फ्लैश लाइट को ऑन करें, एक टॉर्च को ऑन करें, क्या दिखेगा आपको? उसके अंदर आपको कुछ भी नज़र नहीं आएगा क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लाइट है। लेकिन वहीं पे आप क्या करें, आपके पास एक टॉर्च है और उसको आप अंधेरे में, डार्क में जला रहे हैं, अंधेरा रूम है बिल्कुल, आपके पास उसमें कहीं भी लाइट नहीं है, वहां पे आपने एक टॉर्च को जलाई, वो जो पाथ है, वो लाइट का रास्ता है, वो जो फोकस है वो आपको दिखेगा। उसके अंदर आपको छोटे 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 पार्टिकल्स हैं वो मूव करते हुए नजर आएंगे, छोटे छोटे पार्टिकल्स मूव करते हुए नजर आएंगे। इससे आपको लाइट का पाथ विजिबल होगा। भाई नॉर्मल आप लाइट को देखते हो तो क्या आपको उसका रास्ता दिखता है? नहीं दिखता। लेकिन अगर आप उसके अंदर से लाइट को पास करेंगे, यानी कहाँ पे बिल्कुल डार्क में आप टॉर्च को जलाएंगे, तो वहां पे छोटे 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 पार्टिकल्स आपको नजर आते हैं। जैसा कि फॉरेस्ट में कैनोपी जो ऊपर वाली लेयर होती है फॉरेस्ट की, उससे जो लाइट आती है पेड़ों के अंदर से जो लाइट आती है उसका पाथ विजिबल हो जाता है। ऐसे ही आपके घर में जो वेंटिलेटर्स होते हैं, रोशनदान, उनके अंदर से जो लाइट आती है उनके अंदर भी छोटे-छोटे डस्ट के पार्टिकल्स आपको नजर आते हैं और उन पार्टिकल्स की वजह से उस लाइट का पाथ विजिबल होता है। ऐसा मत बोलो कि उस लाइट की वजह से वो पार्टिकल्स दिख रहे हैं, नहीं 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 नहीं, गलत बात हो जाएगी। वो जो पार्टिकल्स है ना, उनकी वजह से आपको लाइट का पाथ नजर आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए आपके पास दो कंटेनर हैं। ये जो दोनों कंटेनर हैं, एक में बिल्कुल प्योर वाटर है, कुछ भी मिक्स नहीं किया गया है। इसमें, इसमें से जैसे ही लाइट पास आउट होगी आपको दिखाई नहीं देगी लाइट का, लाइट हालांकि पास आउट हो रही है लेकिन इसमें से आपको लाइट नजर नहीं आ रही है जाती हुई। लेकिन जो दूसरा कंटेनर है उसमें आपने वाटर के अंदर क्या कर दिया है, कुछ मिक्स कर दिया है। जैसे आप कॉपर सल्फेट को मिक्स कर दो, आपने पढ़ा था ना नाइन्थ क्लास के अंदर कि tyndall effect है वो क्या होता है, उसको मिक्स कर देते हैं तो लाइट का path, colloid solution, colloidal solution आपने पढ़े हैं, यानी उसमें जिसमें पार्टिकल्स थोड़े क्या होते हैं, ज्यादा बड़े होते हैं। भाई सॉल्यूशन क्या होता है, पूरी मैंने शुगर लिया, साल्ट लिया, वाटर लिया, पूरी तरह से उसमें डिजोल्व कर दिया, शुगर आराम से डिजोल्व हो गई, साल्ट डिजोल्व हो गई, पार्टिकल्स नजर ही नहीं आ रहे, तो उसमें आपको लाइट का पाथ नहीं दिखता है। लेकिन वहीं पे जो दूसरा कंटेनर है उसमें आपने या तो मिल्क डाल दिया या आपने उसमें कॉपर सल्फेट डाल दिया, तो जो पार्टिकल्स हैं वो मूव कर रहे हैं, उसके पार्टिकल्स थोड़े बड़े हैं, वो कोलोइड है, वो सॉल्यूशन नहीं है, वो क्या है, कोलोइड है। तो वहां पे जैसे आप टॉर्च को जला रहे हैं तो दूसरा पहला कंटेनर उसमें लाइट नजर नहीं आ रही, लेकिन दूसरा कंटेनर है उसमें लाइट आपको नजर आ रही है। क्यों? क्योंकि उसमें पार्टिकल्स हैं, उन, वो उस लाइट के पाथ को विजिबल कर रहे हैं आपके लिए। समझ गए ना बात को? तो ये जो इफेक्ट है इसको कहा जाता है tyndall effect. इसी इफेक्ट को क्या कहते हैं, tyndall effect कहते हैं। समझ गए ना बात को, ठीक। और या फिर आप इसको कह सकते हैं scattering of light, यानी लाइट का फैलना, ठीक है। तो यहां पे देखिए ये मेरे पास एक कंटेनर है, मान लेते हैं ये इसके अंदर जो वाटर है वो बिल्कुल कैसा है, क्लीन वाटर है, प्योर, इसमें कुछ भी इम्प्योर नहीं है, मिक्स नहीं है कुछ भी। यहां से अगर मैं एक टॉर्च को जलाऊं, यहां से अगर मैं एक टॉर्च को जलाता हूं तो क्या होगा, जो लाइट का पाथ है वो बिल्कुल भी मेरे को नजर नहीं आएगा, सीधी जो लाइट है वो पास आउट हो जाएगी, ठीक है, यहाँ पे पास आउट हो जाएगी, लेकिन इसमें लाइट का पाथ मेरे को विजिबल नहीं होगा। लेकिन वहीं पे मैं क्या कर दूं, इसमें कुछ इंप्योरिटीज को, जैसे कॉपर सल्फेट मैंने यहाँ पे डाल दिया, इसमें C U S O four, milk डाल सकते हैं आप, दूध डाल दिया इसमें, तो क्या होगा, अब जब, जब हम मैं यहाँ पे इस टॉर्च को ऑन करूंगा तो क्या होगा, यहाँ पे जो लाइट का पाथ है मेरे को क्या होगा, विजिबल होगा। ये जो लाइट का पाथ मुझे इसके अंदर से विजिबल हो रहा है, इसी इफेक्ट को क्या कहा जाता है, tyndall effect, या फिर क्या कहा जाता है, scattering of light. तो यहां से देखिए आप कह सकते हैं, देखिए मैंने लाइट को जलाया, so scattering of light in the phenomena in change of the direction of the striking a particular type of particles. समझ गए बात को, यानी लाइट का इसके पार्टिकल से यहाँ पे क्या होंगे, छोटे छोटे दूसरे कलर से विजिबल करता हूं, यहाँ पे क्या होंगे, देखो ऐसे छोटे छोटे पार्टिकल्स होंगे, यहाँ पे क्या होंगे, ऐसे छोटे छोटे पूरे में घूम रहे होंगे, ठीक है, इस तरह से, क्योंकि अब इस बार क्या है, ये कोलोइड है, ये सॉल्यूशन नहीं है, ये क्यों कोलोइड है। तो ये जो छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं इनसे लाइट स्ट्राइक होगी और उस लाइट के स्ट्राइक होने से ये लाइट फैल जाएगी। तो ये जो इंसिडेंट है इसको कहा जाता है स्केटरिंग या फिर tyndall effect. ये जो पाथ आपको विजिबल हो जाता है यही tyndall effect है लाइट का। अब इसके बाद हम बात करते हैं कि जो ब्लू लाइट है और रेड लाइट है, क्योंकि ये आपको समझना पहले ज़रूरी था कि tyndall effect क्या है और scattering of light क्या है और लाइट कितने कलर से मिलके बनी होती है, यानी कितने कलर्स आपको प्रिज्म में लाइट से नजर आते हैं। तो सर जब इतने सारे कलर्स नजर आते हैं, ये आपके पास वॉयलेट है, इंडिगो है, ब्लू है, ग्रीन है, येलो है, ऑरेंज है और रेड है, तो फिर स्काई का कलर ब्लू ही क्यों? भाई स्काई का कलर ये ब्लू ही क्यों, ना तो वॉयलेट और ना ही रेड, भाई ये आगे और पीछे ये है तो ये क्यों नहीं? तो देखिए आपके इन्वायरमेंट में बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं, छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं। इन्वायरमेंट में क्या है, ज़्यादातर एयर है। भाई इन्वायरमेंट में क्या है, एयर है, और उस एयर के अंदर क्या है, ज़्यादातर आपको पता है ऑक्सीजन, नाइट्रोजन या फिर क्या है, डस्ट के पार्टिकल्स हैं। ये सब तो सारी चीज़ें हैं एटसेट्रा, ये तो सारी चीज़ें हैं एयर के अंदर। अब ये जो पार्टिकल्स, जितने ज़्यादा छोटे पार्टिकल्स होते हैं उनकी टेंडेंसी होती है, smaller particles have to tendency scatter blue colour more, यानी ये जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं इनकी टेंडेंसी होती है कि ब्लू कलर को बहुत ज़्यादा क्या कर सकते हैं, स्केटर कर सकते हैं, फैला सकते हैं। समझ ये बात को। क्या हुआ, छोटे पार्टिकल्स हैं, छोटे पार्टिकल्स हैं, यानी आप मान लेते हैं 5 नैनोमीटर, 4 नैनोमीटर, 5 या 4 नैनोमीटर, है ना। इन पार्टिकल्स की क्या होती है, टेंडेंसी ऐसी होती है जो जितने छोटे पार्टिकल होगा, जितना छोटा पार्टिकल होगा वो ब्लू कलर को उतना ही स्केटर करेगा, वो ब्लू कलर को उतना ही फैलाएगा। समझ गए ना बात को। अब क्या होगा, लाइट वहां से सन से आ रही है, वो एक वाइट लाइट है और उस वाइट लाइट के अंदर आपको पता है सारे कलर्स हैं, वॉयलेट भी, इंडिगो भी, ब्लू भी, रेड तक सारे कलर उसके अंदर हैं। लेकिन हमें स्काई का कलर ब्लू नजर आ रहा है क्योंकि इस एयर के अंदर क्या है, बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं और उन छोटे पार्टिकल्स की टेंडेंसी होती है कि वो क्या करते हैं, ब्लू लाइट को ज़्यादा स्केटर करते हैं, ज़्यादा फैलाते हैं, और जिसके चलते हमें ना तो रेड दिखाई देता है, रेड कलर है वो बहुत कम स्केटर होता है, ठीक है, रेड कलर बहुत कम फैलेगा। स्केटरिंग क्या होता है, फैलना, तो ये बिखरना या फिर आप कह सकते हो रेड कलर वो बहुत कम फैलेगा, ऑरेंज कम फैलेगा, येलो कम फैलेगा, ग्रीन कम फैलेगा। हाँ, जैसे जैसे पीछे की तरफ आते जाओगे, मतलब वेवलेंथ जैसे जैसे कम होती जाएगी, रेड की वेवलेंथ सबसे ज्यादा, जैसे जैसे पीछे आते जा रहे हो और वेवलेंथ क्या होती जा रही है, कम होती जा रही है। तो ये जो कलर है ये सबसे और भी ज्यादा फैलेंगे ब्लू से, पर इनकी वेवलेंथ इतनी कम है कि ये हम तक पहुंच नहीं पाते। भाई वहां से एक किलोमीटर से इस कलर ने चलना स्टार्ट किया, और मेरे तक ये अगर पहुंच ही नहीं पाया, 500 मीटर तक ही पहुंच गया तो क्या फायदा, वो कलर तो मुझे नहीं दिखेगा ना। तो इसलिए ब्लू कलर की वेवलेंथ ठीक ठाक होती है, वॉयलेट से और इससे इंडिगो से तो ज़्यादा होती है, और ये ब्लू कलर हमारी हमारी आइज तक पहुंच जाता है। और छोटे पार्टिकल्स की टेंडेंसी भी यही है, उनका नेचर भी यही है कि वो क्या करते हैं, ब्लू कलर को ज़्यादा स्क्रेट करते हैं, ज़्यादा फैलाते हैं, ज़्यादा स्केटर करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे तो फिर सनराइज और सनसेट की बात करें तो वहाँ पे रेड कलर क्यों भाई, सनराइज के टाइम पे रेड, सनसेट के टाइम पे रेड, तो ऐसा क्यों? वहाँ पे भी सर ब्लू ही दिखना चाहिए क्योंकि छोटे पार्टिकल्स एयर में हैं जैसा कि आपने बताया, ठीक। तो यहाँ पे समझिए बात को कि आपके पास जो होरिजन है, होरिजन कौन सी जगह को कहते हैं, जहां पे मैंने पिछले वीडियो में बताया, तो जहां पे आपके पास स्काई है और अर्थ है, जहां पे आपको मिलते हुए नजर आते हैं, ऐसा मानते हैं कि भाई जहां पे स्काई है और जहां पे, यहां पे ऐसा एक पॉइंट मान लेते हैं, जैसे ये हमारी हो गई अर्थ, ये क्या हो गई अर्थ, ठीक। और दूसरा यहाँ पे ऐसा मान लेते हैं कि स्काई है, स्काई का कलर कैसा होता है आपका ब्लू, तो ये ऐसा मान लेते हैं कि ये क्या है हमारे पास स्काई है, ठीक। तो जहां पे आपको स्काई, अच्छा अब यहां पे देखो आप, ये जो ब्लू कलर है ये आपको ज्यादा अच्छा नजर आ रहा है कि ये रेड कलर है ये ज्यादा नजर आ रहा है? आप तक ब्लू कलर इतना ज्यादा यहाँ पे ट्रेवल नहीं कर पा रहा होगा जितना कि रेड कलर आप तक ट्रेवल कर पा रहा होगा, समझ रहे हैं बात को। वहां पे जो मैंने ब्लू लिखा हुआ वो इतना ब्राइट आपको नजर नहीं आ रहा होगा अच्छे से जितना कि रेड कलर आपको ब्राइट नजर आ रहा होगा, समझे ना। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो आपके पास सनराइज और सनसेट का जो टाइम है उस टाइम क्या होता है, होरिजन तक अगर हम देखें तो जो सनराइज जब हो रहा है या सनसेट जब हो रहा है तो वो सन हमसे बहुत ज़्यादा दूर है उस टाइम पे। मान लेते हैं कहीं यहाँ पे है, इस जगह पे हमारे पास सन है, मान लेते हैं ये जो पॉइंट है ना इस जगह पे, जिसको क्या बोलते हैं हम होरिजन, जहाँ पे दोनों चीज़ें मिलती हैं, मिलती हुई प्रतीत होती हैं, अपीयर्स टू मीट, है ना, ऐसा थोड़ी कि मिल जाती है। दूर से देखोगे ना बिल्कुल खाली जगह है, बिल्कुल ऐसे खाली जगह दिखेगी, तो अर्थ भी दिख रही है, आसमान भी दिख रहा है, तो ऐसा एक पॉइंट ऐसा लगेगा जहां पे दोनों चीज़ें मिल रही हैं। और वहीं पे अगर सनराइज और सनसेट को आप देखोगे तो उस टाइम पे क्या होगा कि जो लाइट की रेज है सन से बहुत दूर से आ रही है। अब लाइट की जो रेज है ना वो स्केटर तो सारे कलर्स को कर रही है, रेड को भी, वॉयलेट को भी, ब्लू को भी, सब कलर्स को कर रही है, लेकिन वहां से पहुंचने में यहां तक जो कलर है वो पहुंचेगा कौन सा भाई, इसकी वॉयलेट की तो वेवलेंथ इतनी अच्छी है ही नहीं कि हम तक आंखों में पहुंच पाए, तो ये तो इतना ट्रेवल करके आ नहीं पाएगा। इंडिगो है ये भी नहीं पहुंच पाएगा, ब्लू भी नहीं पहुंच पाएगा, ग्रीन भी नहीं पहुंच पाएगा, येलो भी नहीं पहुंच पाएगा, ठीक। ये थोड़ा, ये यहां पे मान लो एक किलोमीटर, मान लो ये जो डिस्टेंस है ना, ऐसा अज्यूम कर रहे हैं भाई वन किलोमीटर डिस्टेंस है, ठीक। एक कलर है वो 200 मीटर तक आ पाया, दूसरा कलर 400 मीटर तक, हमारी आईज के अंदर जब तक नहीं जाएगा तब तो नहीं दिखेगा ना मैं, ठीक। तो 400 मीटर तक आया, हम तक पहुंचा ही नहीं। तीसरा कलर मान लो ये ग्रीन वाला कलर है, ये चल के आया 600 मीटर तक आ गया, हम तक तो पहुंचा ही नहीं, 600 तक आ गया, ठीक। ये ऑरेंज वाला मान लेते हैं 800 तक आके रुक गया, ठीक। ऑरेंज वाला मान लेते 900 तक या 999 तक आके रुक गया।
फिर भी हमारी आई उससे एक मीटर दूर रह गई। जब तक हमारी आई में रे जाएगी नहीं, लाइट जाएगी नहीं, इमेज कैसे बनेगी रेटिना पे? रेटिना पे इमेज नहीं बनेगी तो ब्रेन के पास इंफॉर्मेशन जाएगी कहां से? लेकिन रेड कलर, इसकी वेवलेंथ बहुत ज़्यादा होती है। मैंने आपको बताया सिग्नल्स वगैरह होते हैं, जैसे कलर के होते हैं, सारे रेड कलर के बनाए जाते हैं। क्यों? क्यों बनाए जाते हैं? क्योंकि वहां पे वो बहुत दूर से विजिबल होते हैं, बहुत दूर तक इनकी रेज ट्रेवल कर पाती हैं। तो इसीलिए जो वहां से लाइट के सारे कलर्स स्केटर हो रहे हैं, वहां पे सारे कलर्स थोड़े थोड़े स्केटर हो रहे हैं, लेकिन, लेकिन जो रेड कलर है वो हम तक पहुंच पा रहा है। डिफरेंस यही है, वो जो कलर है बाकी सारे बीच में रह गए। अगर आप थोड़ा और आगे चले जाओ ना तो रेड कलर नजर नहीं आएगा। अगर आप थोड़ा उस सन के पास चले जाओ तो रेड कलर नहीं नजर नहीं आएगा। आस, स्काई का कलर जो एस्ट्रोनॉट्स वगैरह होते हैं उनको कैसा नजर आता है? ब्लैक, क्योंकि वहां पे लाइट की स्केटरिंग होती नहीं है, और हो भी रही है तो नीचे हो रही है, उनकी, उनकी आईज के अंदर वो रे नहीं जा रही है स्केटर होकर के, तो उनको स्काई का कलर कैसा नजर आता है? ब्लैक। जहां पे कोई कलर नहीं वहां पे कैसा कलर? ब्लैक, सीधी सी बात है। तो ब्लैक अपने आप में कोई कलर थोड़ी एक तरीके से अगर देखा जाए तो, ठीक है। तो ये है। अब यहाँ पे पहली देखिए, यहाँ पे क्या समझा कि जो लाइट है वो उसके जो डिफरेंट डिफरेंट पार्टिकल्स हैं एटमॉस्फेयर में, वो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स को स्केटर करने की पावर रखते हैं। अच्छा, यहाँ पे आपके माइंड में एक क्वेश्चन और यहाँ से राइज हो रहा होगा कि सर स्काई से, स्काई से हम तक रेज कैसे आ पाती है? भाई ब्लू कलर की रेज है वो स्काई से कैसे आ पाती है अगर हम तक पहुंचती नहीं है तो? तो इन्वायरमेंट में, एटमॉस्फेयर में पार्टिकल्स तो हर जगह है ना भाई, इन्वायरमेंट में पार्टिकल्स तो हर जगह हैं, और वो जो पार्टिकल्स, छोटे छोटे पार्टिकल्स, उनकी टेंडेंसी ब्लू कलर को ज्यादा, तो उन्होंने सारा कलर ही ब्लू स्प्रेड करके रखा है, तो वो एक अलग फिनोमिना हो जाता है। हाँ, आप ये कह सकते हैं कि जो सन है वो दोपहर का टाइम होता है, आफ्टरनून का टाइम होता है, उस टाइम तो सर हमें व्हाइट लाइट नजर आती है, उस टाइम तो हमें नजर नहीं आती है रेड कलर वगैरह। क्यों? क्योंकि वहां पे उस टाइम सन आपसे इतना ज्यादा दूर नहीं होता है, सन आपके क्या होता है, क्लोज होता है। और जब दोपहर के टाइम में आपको सबसे ज्यादा गर्मी क्यों लगती है? क्योंकि उस टाइम सन आपके बहुत ज्यादा क्लोज है, और वो सन जितना आपके पास क्लोज होगा उतनी हीट आपको मिलेगी। तो लाइट की रेड कलर भी आप तक पहुंच पा रहा है, ब्लू कलर भी आप तक पहुंच पा रहा है, वॉयलेट भी पहुंच पा रहा है, अब ग्रीन भी आ रहा है, येलो भी, ऑरेंज भी, सारे कलर आप तक आ रहे हैं। और जब सारे कलर आ जाते हैं तो फिर तो पूरी लाइट आ रही है, और पूरी लाइट का कलर कैसा होता है? व्हाइट। इसीलिए जो आफ्टरनून के टाइम पे जो आपके पास लाइट आती है वो कैसी आती है? व्हाइट लाइट आती है। लेकिन सनराइज और सनसेट के टाइम पे जो आपके पास लाइट आती है वो इतना दूर सन आपसे चला जाता है होरिजन से कि वहां से आप तक बाकी सारे कलर साइज में नहीं पहुंच पाते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी वेवलेंथ है वो कम है।
रेड कलर की वेवलेंथ बहुत ज़्यादा है, वो आप तक पहुंच जाता है, इसलिए आपको वहां पे सारा कलर कैसा नजर आता है, बिखरा हुआ जो कलर होता है वो रेड नजर आता है। बाकी बिखर वहां पे सारे कलर रहे हैं, समझ गए, स्कैटर सारे कलर हो रहे हैं। और ब्लू लाइट, ब्लू स्काई क्यों नजर आता है, क्योंकि जो छोटे पार्टिकल्स होते हैं, टिनी पार्टिकल्स होते हैं, उनकी जो टेंडेंसी होती है वो क्या होती है कि वो ब्लू कलर को ज्यादा स्क्रेट करते हैं। बड़े पार्टिकल्स हैं, लार्ज पार्टिकल्स हैं, वो क्या करेंगे, सारे कलरों को स्केटर करेंगे। जो रेड है उसको भी करेंगे, ऑरेंज है उसको भी करेंगे, येलो है उसको भी करेंगे, लेकिन जो जितने छोटे पार्टिकल्स होंगे वो उतने छोटे पार्टिकल्स क्या करेंगे, ब्लू कलर को ज़्यादा स्केटर करने का काम करेंगे। इसीलिए लाइट का कलर है, जो आपका स्काई का कलर है वो ब्लू नजर आता है। सी वाटर का कलर, समुद्र के पानी का कलर कैसा नजर आता है, ब्लू नजर आता है, वो भी इसी वजह से होता है, क्योंकि उसमें भी टिनी टिनी पार्टिकल्स होते हैं, छोटे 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 पार्टिकल्स होते हैं। क्या करते हैं उन, वो भी क्या करते हैं, लाइट को स्केटर करते हैं, तो ब्लू कलर को ज्यादा स्केटर करने का काम करते हैं, ठीक। इसीलिए उसका भी कलर, स्काई का कलर भी हमें कैसा नजर आता है, ब्लू नजर आता है। सी वाटर जो स्काई का कलर भी होता है और जो सी वाटर का जो कलर है वो भी कैसा नजर आता है, ब्लू नजर आता है। तो scattering of light क्या है, लाइट का फैलना, लाइट का बिखरना। लाइट आएगी किन्हीं पार्टिकल से टकराएगी और वो पाथ अगर हमें विजिबल हो रहा है तो इसको scattering of light या फिर tyndall effect आप कह सकते हैं, ठीक। और ये हमने देख ही लिया है कि कलर ऑफ सनराइज और सनसेट, तो उस पर रेड क्यों होता है आपके पास, और स्काई का कलर है वो ब्लू क्यों होता है। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए, ठीक है। और अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। ये चैप्टर आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है। अगला चैप्टर कौन सा स्टार्ट करना है, अगर आपके माइंड में कुछ है तो आप यहाँ पे नीचे कमेंट में राइट डाउन कर सकते हैं। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो thank you, have a nice day.